Hi guys, welcome back to my channel. अगर मैं आपसे ये कहूँ कि एक ऐसा देश है जहाँ पर लोग ना तो जिम जाते हैं और ना ही डाइटिंग करते हैं, फिर भी वहाँ के कुछ क्षेत्रों के लोग बिल्कुल पतले दुबले होते हैं। ख़ास तौर पर दुनिया भर की महिलाएं जो बच्चे को जन्म देने और उम्र बढ़ने के बाद मोटापे का शिकार हो जाती हैं, वहीं यहाँ की महिलाएं बच्चे को जन्म देने के बाद भी बिल्कुल वैसी ही पतली दुबली नज़र आती हैं जैसा कि वो 16-17 साल की उम्र में लगती थी। तो आप में से कई लोग ये कहेंगे कि ऐसा हो ही नहीं सकता। तो चलिए देर न करते हुए जानते हैं कि आखिर इसकी हिस्ट्री क्या है और क्या कारण है कि यहाँ के लोग पतले दुबले होते हैं। हम बात कर रहे हैं जापान के कुछ क्षेत्रों की। यहाँ महिलाएं उम्र बढ़ने के साथ-साथ और बच्चे होने के बावजूद भी मोटापा का शिकार नहीं होती। साथ ही साथ यहाँ के पुरुष भी मोटे नहीं होते। जब बाहरी लोगों का ध्यान इस पर गया तो ये एक शोध का विषय बन गया। आखिर क्या बात है कि यहाँ की महिलाएं उम्र बढ़ने और बच्चे होने के बावजूद भी पतली दुबली बनी रहती हैं। वो देखने में 16-17 साल की ही लगती हैं। शायद ही कोई ऐसा होगा जो उनकी सही उम्र बता सके। तो फिर क्या था, शोधकर्ताओं ने गहन छानबीन शुरू कर दी कि आखिर बिना जिम किए और बिना डाइटिंग किए ऐसा कैसे हो सकता है। सबसे पहले तो जापान के उन क्षेत्रों को चिन्हित किया जहां पे लोग मोटापे से बिल्कुल दूर हैं। शोधकर्ताओं ने चिन्हित क्षेत्रों में पाया कि यहाँ पर लोग सामान्य भोजन और सामान्य व्यायाम के बावजूद पतले दुबले रहते हैं। शोधकर्ताओं ने ये पाया कि इन क्षेत्रों में लोग बड़े तौर पर हरे रंग की एक हर्बल टी पीते हैं और इस चाय को वो लोग बेहद पसंद करते हैं। सुबह, दोपहर, शाम इस चाय को वो लोग पीते रहते हैं। ठीक उसी तरह सेवन करते हैं जैसे कि हमारे यहाँ चाय का किया जाता है। और ये जो चाय है वो लोग प्राचीन समय से ही पीते आ रहे हैं। अब शोधकर्ताओं ने इस हर्ब टी की बड़ी ही बारीकी से जांच शुरू कर दी। जांच करने के बाद जो परिणाम सामने आया वो बड़े ही चौंकाने वाले थे। इस हर्ब में मोटापा को दूर करने के तत्व पाए गए और ये मोटापा पर रामबाण की तरह काम करता है। इसके एक कप चाय पीने के फायदे 10 कप ग्रीन टी पीने के फायदे के बराबर है, यानी कि इस चाय का एक कप 10 कप ग्रीन टी के बराबर है। यहाँ के लोग इसे Matcha tea कहते हैं। ये हरी सूखी पत्तियों को पीसकर बनाया जाता है। Matcha tea वजन कम करने के लिए बिल्कुल रामबाण माना जाता है। ये शरीर को सुंदर और सुडौल बनाता है और कमर की नाप को भी कम करता है। इसके अलावा ये चेहरे पर होने वाली झुर्रियों को भी कम करता है और अधिक उम्र होने पर भी चेहरा जवान दिखाई देता है।
इसमें fibre, chlorophyll, selenium, zinc, magnesium, chromium और विटामिन सी के साथ साथ एंटीऑक्सीडेंट्स भी भरपूर मात्रा में होते हैं, जो प्रतिरोधक क्षमता में गजब का इजाफा करते हैं। माचा चाय का नियमित प्रयोग आपको कई गंभीर बीमारियों से बचाने में सहायक है। इसमें कैंसर और हृदय रोग भी शामिल है। माचा चाय कई गुना बेहतर तरीके से कैंसर से लड़ने में मददगार साबित हुआ है। जापान में प्राचीन समय से ही Matcha tea का प्रयोग वहाँ के लोग मूड फ्रेश करने और तनाव को दूर करने के लिए करते रहे हैं। इसमें तनाव को दूर करने के भी गजब की क्षमता पाई गई है। ग्रीन टी की तुलना में Matcha tea में कैफीन की मात्रा काफ़ी अधिक होती है और कैंसर से बचाव में काफ़ी प्रभावी होती है। साथ ही साथ ये भी पाया गया कि इसमें ऐसे गुण हैं जो डायबिटीज़ को भी कम करते हैं और फैटी लीवर से होने वाले नुकसान को भी कम करते हैं। साथ ही साथ ये स्तन कैंसर और प्रोस्टेट कैंसर में भी काफ़ी बचाव करता है। तो चलिए जान लेते हैं कि आखिर उस क्षेत्र के लोग इस Matcha tea को कैसे बनाते हैं और इसका कब प्रयोग करना है। Matcha tea बनाने का तरीका काफ़ी आसान है। जापान में प्राचीन समय से ही लोग पारंपरिक तौर पर इस टी को पीते रहे हैं। Matcha tea पाउडर फॉर्म में आता है। एक कप में एक छोटा चम्मच Matcha tea और गर्म पानी मिलाया जाता है और इसे काफ़ी अच्छी तरीके से फेंटा जाता है। थोड़ा फेन होने के बाद ये लोग इसे बिल्कुल ग्रीन टी की तरह पी लेते हैं। इसके पीने का कोई खास समय निर्धारित नहीं है। जब भी मानसिक तनाव महसूस हो या जब भी ज़रूरत महसूस हो तो लोग इसे पीते हैं, खास तौर पर सुबह, दोपहर में और शाम में। कहने का मतलब ये है कि जिस तरीके से ग्रीन टी का सेवन किया जाता है, बिल्कुल उसी तरीके से Matcha tea का भी सेवन किया जाता है। दिन में एक या दो बार ही Matcha tea का सेवन कर लेने से ये काफ़ी प्रभावी होता है। ये ब्लड शुगर को नियंत्रित करती है, मेटाबॉलिज्म बढ़ाती है और वजन कम करने में काफ़ी मददगार साबित होती है। वीडियो पसंद आई हो तो कमेंट, लाइक, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।